हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 11 जनवरी 2022 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखेंगे क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चन के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, वर्ल्ड हिंदी डे, विश्व हिंदी दिवस, ये किस डेट को मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हिंदी डे ये मनाया जाता है 10 जनवरी को। कब? 10 जनवरी को। हर वर्ष 10 जनवरी को वर्ल्ड हिंदी डे मनाया जाता है। 10 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 10 जनवरी 1975 को, 10 जनवरी 1975 को पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था। फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस हुई थी। कहाँ पे? नागपुर में। नागपुर में फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसका उद्घाटन किया था उस समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी द्वारा। तो पहला यानी फर्स्ट वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस कहाँ हुआ था? नागपुर में। अच्छा, जो लेटेस्ट हुआ है वो हुआ है 2018 में। 2018 में जो हुआ है वो ग्यारहवां वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस था। कहाँ पे हुआ था? मॉरिशस की कैपिटल पोर्ट लुइस में। अगला यानी बारहवां वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस कहाँ होगा? तो ये याद रखिएगा, बारहवां वर्ल्ड हिंदी सम्मेलन ये होगा आपका फिजी में। तो हर वर्ष 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस अलग है और नेशनल हिंदी डे अलग है, वो मनाया जाता है आपका 14 सितंबर को। देखिए, हिंदी जो शब्द है इसका उद्गम हुआ है सिंध से, क्योंकि जो सिंधु नदी के इस पार लोग रहते थे उनको फारसियों द्वारा हिंदी बोला जाता था, क्योंकि हिंदी भाषा बोलते थे। वर्ल्ड हिंदी डे की शुरुआत, देखिए इंडिया में इसकी शुरुआत 2003 से ही हो गई थी, लेकिन पूरे विश्व में हिंदी का प्रचार प्रसार करने के लिए जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है यानी विदेश मंत्रालय, वो 2006 से वर्ल्ड हिंदी डे मनाता है। तो याद रखिएगा, वर्ल्ड हिंदी डे 10 जनवरी को मनाया जाता है। 9 जनवरी को क्या था हमारा? प्रवासी भारतीय दिवस। 6 जनवरी को क्या था? जो बी I S है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, 6 जनवरी को उसका सेवेंटी फिफ्थ फाउंडेशन डे था। क्या था? Seventy fifth foundation day. Next question है हमारा, वीर बाल दिवस। वीर बाल दिवस ये किस डेट को सेलिब्रेट किया जाएगा? तो हर वर्ष वीर बाल दिवस मनाया जाएगा 26 दिसंबर को। कब? 26 दिसंबर को। कल ही प्रधानमंत्री मोदी जी ने अनाउंसमेंट किया है, 6 जनवरी, सॉरी कल नहीं, दो दिन पहले, 6 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने अनाउंस किया है कि हर वर्ष 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। अब आप सोच रहे हो ये वीर बाल दिवस क्या है, तो ये देखिए, ये दो बच्चे हैं, इनको दीवार में चुनवाया जा रहा है। औरंगजेब, मुगल शासक औरंगजेब के आदेश पर गुरु गोविंद साहिब के दो साहिबजादों को, देखिए चार साहिबजादे थे, उनके चार बेटे थे जिनको साहिबजादा कहा था। जो छोटे दो साहिबजादा थे इनका नाम क्या था? नाम बता दूं मैं आपको, फतेह सिंह और जोरावर सिंह। इनको दीवार में चुनवा दिया गया था औरंगजेब द्वारा। तो वो डेट कौन सी थी? 26 दिसंबर। 26 दिसंबर को ही दीवार में चुनवाया गया था। इसीलिए हर वर्ष 26 दिसंबर को क्या मनाया जाएगा?
वीर बाल दिवस। ये आपको याद रखना है कि वीर बाल दिवस हर वर्ष 26 दिसंबर को मनाया जाएगा। जो गुरु गोविंद सिंह थे वो सिखों के दसवें गुरु थे। उनके चार पुत्र थे, जिसमें से जो दो छोटे से फतेह सिंह और जोरावर सिंह, उनको दीवार में चुनवा दिया था औरंगजेब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लुसुंग, जिसको आप नामसुंग फेस्टिवल कहते हैं, लुसुंग फेस्टिवल हाल ही में किस स्टेट में सेलिब्रेट किया गया है? तो लुसुंग फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है सिक्किम में। कहाँ पे? सिक्किम में। ये देख लीजिए, ये है आपका गेटअप जिसको यूज़ किया जाता है इस लुसुंग फेस्टिवल के दौरान। देखिए लुसुंग फेस्टिवल जो है एक हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है। क्या? हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है। तो आपको ये याद रखना है कि लुसुंग फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? सिक्किम में मनाया जाता है। ये एक हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है। जो तिब्बतन लूनर कैलेंडर होता है उसके दसवें महीने के अट्ठारहवें दिन ये लुसुंग फेस्टिवल मनाया जाता है। तो एक हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है सिक्किम का। कौन मनाता है इसको? लुसुंग फेस्टिवल को भूटिया, भूटिया एंड लेप्चा जो कम्युनिटी है वो मनाती है। सिक्किम में मनाया जाता है। तो आप ये याद रखिएगा, सिक्किम के चीफ मिनिस्टर कौन है? पी एस गोले। कौन है? पी एस गोले। गवर्नर कौन है? गंगा प्रसाद जी। तो सिक्किम याद रखिएगा आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरत सुब्रमण्यम भारत के तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये हैं भरत सुब्रमण्यम, ये बिलोंग करते हैं चेन्नई से। कहाँ से? चेन्नई से। भरत सुब्रमण्यम भारत के तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बनते हैं, सेवेंटी थर्ड। तो सेवेंटी थर्ड ये बने हैं। सेवेंटी सेकेंड कौन था? तो मितरभा, मितरभा गुहा, जो कि कोलकाता से थे। नाम याद रखिएगा, मितरभा गुहा कोलकाता से थे। वो इंडिया के सेवेंटी सेकेंड ग्रैंड मास्टर बने थे और अब बन गए हैं भरत सुब्रमण्यम, जो कि इंडिया के सेवेंटी थर्ड ग्रैंड मास्टर हैं। याद रखिएगा, भरत सुब्रमण्यम कहाँ से बिलोंग करते हैं? चेन्नई से। ग्रैंड मास्टर बनने के लिए क्या होता है? देखिए, तीन ग्रैंड मास्टर इवेंट होते हैं जिसमें अगर आपने पच्चीस सौ प्लस का स्कोर कर दिया तो आप ग्रैंड मास्टर बन जाएंगे। इंडिया में पहले ग्रैंड मास्टर बने थे नाइनटीन एटी एट में। कौन बना था? विश्वनाथन आनंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब पुलिस, पंजाब पुलिस के नए डीजीपी कौन बने हैं? तो पंजाब गवर्नमेंट के नए डीजीपी बने हैं वी के भावरा। कौन? वी के भावरा। ये देख लीजिए, ये हैं आपके वी के भावरा, ये पंजाब के नए डीजीपी बने हैं। ये हैं आपके चरणजीत सिंह चन्नी, जो कि पंजाब के मुख्यमंत्री हैं। इनकी सरकार के दौरान ये तीसरे डीजीपी हैं वी के भावरा, नाम याद रखिएगा। तो वी के भावरा पंजाब के नए डीजीपी बने हैं। वी के भावरा ने रिप्लेस किसको किया है? तो सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय को। किसको? सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय को वी के भावरा ने रिप्लेस कर दिया है। देखिए, पंजाब की बात आए तो एसपीजी जो कोड ऑफ कंडक्ट वायलेशन हुआ है उसके कारण पंजाब बहुत चर्चा में है। तो कुछ भी हो पंजाब का जो है आपको कुछ भी नोट कर लेना है। पंजाब गवर्नमेंट ने क्या किया? जगन्नाथ रथ यात्रा को स्टेट फेस्टिवल डिक्लेयर कर दिया था। क्या? State festival. पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं चरणजीत सिंह चन्नी और गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित।
और अब वी के भावरा पंजाब के नए डीजीपी हो गए। उसके अलावा जो ये अनूप बागची हैं, ये आईसीआईसीआई बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट हुए हैं तीन साल के लिए। और दुर्गा शंकर मिश्रा, ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, दुर्गा शंकर मिश्रा यूपी के नए चीफ सेक्रेटरी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, AIIB Asian infrastructure and industrial bank, Asian infrastructure and industrial bank, इसके नए वाइस प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट किए गए हैं? तो AIIB के नए वाइस प्रेसिडेंट बने हैं उर्जित पटेल। उर्जित पटेल AIIB के नए वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। ये देख लीजिए, ये हैं आपके उर्जित पटेल, ये हैं आपके उर्जित पटेल। आरबीआई के ट्वेंटी फोर्थ गवर्नर भी रह चुके हैं, चौबीसवें गवर्नर रहे हैं आरबीआई के। इस समय पच्चीसवें कौन है? शक्तिकांत दास। तो उर्जित पटेल को AIIB का वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है। AIIB का प्रेसिडेंट कौन है? तो लिन क्वान। लिन क्वान जो है चीन के हैं और वो AIIB के प्रेसिडेंट हैं। हालांकि अब वाइस प्रेसिडेंट हो गए हैं उर्जित पटेल, आपको ये याद रखना है। अगले तीन वर्ष तक, अगले तीन वर्ष तक उर्जित पटेल AIIB के वाइस प्रेसिडेंट बने रहेंगे। देखिए उर्जित पटेल ने रिप्लेस किया है किसको, ये आपसे पूछ सकते हैं एग्जाम में। तो उर्जित पटेल ने रिप्लेस किया है डीजे पांडियन को। किसको? डीजे पांडियन। ये दोनों चीज़ें आप याद रखिएगा। Asian infrastructure and investment bank की बात करते हैं तो सोलह जनवरी, सोलह जनवरी 2016 को AIIB की स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में। कहाँ पे? बीजिंग में। प्रेसिडेंट कौन है? ली क्वान। ली क्वान कहाँ से बिलोंग करते हैं? चीन से। और AIIB में सबसे ज़्यादा वेटेज भी चीन का ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ, बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ कैंपेन किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस द्वारा। ये देख लीजिए आप, SBI general insurance, SBI general insurance ने बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ कैंपेन लॉन्च किया है। ये एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने क्यों किया है? एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने ऐसा क्यों किया है? देखिए, जो हेल्थ इंश्योरेंस होता है उसको इनकम टैक्स एक्ट 1961 के सेक्शन 80D के तहत छूट मिलती है। जो लाइफ इंश्योरेंस होता है वो 80C के तहत छूट में आता है और जो हेल्थ इंश्योरेंस होता है 80D के तहत छूट में आता है। इसीलिए एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने ये कैंपेन लॉन्च किया है, बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ, यानी हेल्थ इंश्योरेंस लो और अपना टैक्स सेव करो। इसीलिए एसबीआई जनरल ने ये बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ कैंपेन लॉन्च किया है। एसबीआई जनरल की बात करें तो इसकी स्थापना हुई 24 फरवरी 2009 को। एसबीआई जनरल का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई में हेडक्वार्टर है। एमडी एंड सीईओ कौन है? प्रकाश चंद्र कंदपाल। प्रकाश चंद्र कंदपाल ये एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के क्या है? एमडी एंड सीईओ हैं। आपसे दूसरा क्वेश्चन ये बन सकता है, इन चारों में से कौन सी इंश्योरेंस कंपनी को domestic systemically important insurance company नहीं घोषित किया गया है? तो इन चारों में से एसबीआई जनरल इंश्योरेंस जो है डोमेस्टिकली इंपॉर्टेंट इंश्योरेंस कंपनी नहीं है, बाकी तीनों हैं, ये आप याद रखिएगा। एलआईसी ने डिजी जोन लॉन्च किया है, वो तो आपको पता ही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस बार्टी, इन्होंने एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस टूर्नामेंट जीता है, ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो एस बार्टी बिलोंग करती हैं ऑस्ट्रेलिया से। कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया से। ये देख लीजिए, ये हैं आपकी एस बार्टी, ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती हैं। इन्होंने एडिलेड वुमेन्स सिंगल चैंपियनशिप को जीत लिया है। एस बार्टी ऑस्ट्रेलिया से हैं, एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस टूर्नामेंट को जीता है वुमेन्स कैटेगरी में। ये एस बार्टी ने हराया किसको है? तो देखिए एस बार्टी ने हराया है कजाकिस्तान की एक प्लेयर हैं एलेना रायबाकीना। क्या? एलेना रायबाकीना, वो कजाकिस्तान की, उनको हराया है एस बार्टी ने और जीता है Adelaide international tennis tournament. Adelaide international tennis tournament ये बहुत मतलब कि जल्दी से ही शुरू हुआ है 2020 से, तो अभी ज़्यादा हो नहीं हुए हैं। हालांकि ये कैनबरा जो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है वहाँ पर इसका फाइनल मैच खेला गया है women's single title. Next question है सत्य शोधक समाज। सत्य शोधक समाज की चर्चा में क्यों है, मतलब चर्चा में क्यों है वो बाद में बात करेंगे। सत्य शोधक समाज की स्थापना कब हुई थी? 1873 में। किसने स्थापना की थी इसकी? ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले ने मिलकर सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी पुणे में। पर्पज क्या था सत्य शोधक समाज का? पर्पज ये था महाराष्ट्र के जो दलित या फिर शूद्र प्रजाति के लोग थे, जाति के लोग थे, उनका उत्थान करना। तो सत्य शोधक समाज की स्थापना हुई थी 1873 में सावित्रीबाई फुले और ज्योतिबा फुले द्वारा। अब आप सोच रहे होंगे ये क्वेश्चन क्यों लिया। देखिए फातिमा शेख इंडिया की फर्स्ट फीमेल मुस्लिम टीचर, नाम याद रखिएगा, इंडिया की फर्स्ट फीमेल मुस्लिम टीचर कौन? फातिमा शेख। हाल ही में गूगल द्वारा इनके एक सौ इक्यानवे यानी वन नाइन्टी फर्स्ट बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया गया। फातिमा शेख, फातिमा शेख भारत की पहली मुस्लिम टीचर यानी अध्यापिका थी। 1848 में, 1848 में इन्होंने सावित्रीबाई फुले और ज्योतिबा फुले के साथ मिलकर इंडिजिनस लाइब्रेरी की स्थापना की थी। अच्छा, Fatima Shaikh first female Muslim teacher थी, तो इंडिया की फर्स्ट फीमेल टीचर कौन था? सावित्रीबाई फुले। ठीक है, फातिमा शेख ने जो सत्य शोधक समाज था उसमें बहुत बड़ा योगदान दिया था, इसीलिए सत्य शोधक समाज चर्चा में है, जिसकी स्थापना 1873 में की थी। किसने? सावित्रीबाई फुले और ज्योतिबा फुले ने। सावित्रीबाई फुले फर्स्ट फीमेल टीचर थी इंडिया की और Fatima Shaikh first Muslim female teacher थी इंडिया की, ये याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है एल एल सी यानी लेजेंड्स लीग क्रिकेट, इन्होंने, इन्होंने जितनी भी महिला टीम है उनको, उनके लिए झूलन गोस्वामी को एम्बेसडर बनाया है। झूलन गोस्वामी कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो झूलन गोस्वामी बिलोंग करती हैं वेस्ट बंगाल से। कहाँ से? वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल से। ये हैं झूलन गोस्वामी, इनको एल एल सी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है ऑल वुमेन क्रिकेट टीम के लिए। L L C legends league cricket, इसमें वो सारे प्लेयर जो है क्रिकेट खेलते हैं जो रिटायर हो जाते हैं। लेजेंड्स लीग क्रिकेट, अब महिला टीम भी इसमें शामिल हो गई है, जिसका ब्रांड एम्बेसडर बनी है झूलन गोस्वामी जो कि वेस्ट बंगाल से हैं। लेजेंड्स लीग क्रिकेट का जो वुमेन्स का मैच होने वाला है वो ओमान के क्रिकेट स्टेडियम यानी ओमान की कैपिटल मस्कट में होने वाला है। एलएलसी में तीन टीमें होंगी महिलाओं की, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिक्विडिटी कवरेज रेशियो। आरबीआई द्वारा जो बैंकों का लिक्विडिटी कवरेज रेशियो है इसको पाँच करोड़ से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो आरबीआई द्वारा हाल ही में बैंकों का लिक्विडिटी कवरेज रेशियो पाँच करोड़ से बढ़ाकर साढ़े सात करोड़ कर दिया गया। कितना? साढ़े सात करोड़। देखिए इस समय बैंक डिफॉल्ट कर सकती हैं कभी भी, तो आरबीआई ने कहा है लिक्विडिटी कवरेज रेशियो। इसमें यह होता है कि आपके पास जो भी कैश है यानी सबसे ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में जो भी करेंसी है उसका, उस सारे अमाउंट का लगभग मैक्सिमम साढ़े सात करोड़ आपको रख सकते हैं उसमें। तो लिक्विड रखना है कितना? साढ़े सात करोड़ अपने पास, ताकि कैश क्रंच ना होने पाए इस सिचुएशन में। जितनी भी शेड्यूल बैंक है यानी आरबीआई एक्ट 1932 की सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड हैं उन सभी को, आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड उन सभी को ये एलसीआर मेंटेन करना पड़ेगा साढ़े सात करोड़, बस इतना ही याद रखिएगा। लिक्विडिटी, लिक्विडिटी कवरेज रेशियो तो बताया बैंकों को शॉर्ट टर्म के लिए रखना होता है लिक्विडिटी प्रॉब्लम से बचने के लिए। तीस दिन का होता है लिक्विडिटी कवरेज रेशियो, बस इतना देखिएगा। और आरबीआई के विषय में जानते ही हैं आप, आरबीआई की स्थापना हुई थी आरबीआई एक्ट 1934 के द्वारा फर्स्ट अप्रैल 1935 को हुई थी। कहाँ पे? कोलकाता में। हालांकि 1937 को इसका हेडक्वार्टर मुंबई ट्रांसफर कर दिया गया। आरबीआई का नेशनलाइजेशन हुआ था 1949 में, जबकि आपके बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट भी पास हुए थे। आरबीआई फर्स्ट गवर्नर कौन थे? Osborne Smith. फर्स्ट भारतीय गवर्नर कौन थे? C D Deshmukh. वर्तमान में आरबीआई के ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर कौन है? Shaktikanta Das. Next next question है, सिखों के यानी सिख धर्म के दसवें गुरु कौन थे? सिख धर्म के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह। हाल ही में इनका तीन सौ पचपनवां प्रकाश पर्व मनाया गया है। और अभी मैंने आपको बताया था बाल जो वीर बाल दिवस था वो गुरु गोविंद सिंह जी के जो दो छोटे साहिबजादा थे उनको दीवार में चुनवा दिया गया था, इसलिए बाल वीर दिवस अनाउंस किया गया। देखिए इस बार जो हमारे गुरु गोविंद सिंह जी हैं नौ जनवरी, नौ जनवरी 2022 को क्या मनाया गया? तीन सौ पचपनवां प्रकाश पर्व मनाया गया। 2017 में इनका तीन सौ पचासवां प्रकाश पर्व पड़ा था। ये देखिए, ये हैं गुरु गोविंद सिंह, इनके चार पुत्र ये हैं। इनमें से ये जो दो छोटे वाले थे इनको चुनवा दिया था औरंगजेब ने। तो सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी, ये आखिरी गुरु थे सिखों के। इसके बाद कौन था? गुरु ग्रंथ साहिब परमानेंट गुरु हो गया। आपसे पूछा जाए कि गुरु गोविंद सिंह किसके पुत्र थे, तो गुरु तेग बहादुर के, जो कि सिखों के नौवें गुरु थे। गुरु गोविंद सिंह की माँ का नाम क्या था? गुजरी, गुजरी नाम था इनकी माँ का, याद रखिएगा। गुरु नानक देव पहले गुरु थे, गुरु अर्जन देव, अर्जन देव सिंह पांचवें गुरु थे। तो बस इतना ही याद रखिए। हालांकि जो गुरु गोविंद सिंह थे इन्होंने 1708 में 1705 में आपके मुगल बादशाह औरंगजेब का कार्यकाल खत्म हुआ और 1708 में इन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब को क्या परमानेंट गुरु घोषित कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस एन पी ग्लोबल के कॉरपोरेट सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट में हाईएस्ट स्कोर किस कंपनी ने गेन किया है? तो S N B, S N P global के कॉरपोरेट सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट में हाईएस्ट स्कोर अचीव किया है टाटा पावर्स ने। देखिए कॉरपोरेट सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट, इसमें ये देखा जाता है कितने सस्टेनेबल तरीके से आप रिसोर्सेज का यूज़ कर रहे हो कि फ्यूचर पीढ़ी को यानी फ्यूचर जनरेशन को दिक्कत ना हो। तो इसमें टॉप किया है टाटा पावर्स ने। किसने? टाटा पावर्स ने। विश्व की दस हज़ार, दस हज़ार से अधिक कंपनीज ने पार्टिसिपेट किया, इसमें टॉप किया है टाटा पावर ने। तो आपको रखना है एस एन पी ग्लोबल की कॉरपोरेट सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट में टॉप किसने किया है? टाटा पावर ने। टाटा पावर का स्कोर कितना रहा है? Sixty seven out of hundred, sixty seven out of hundred. देखिए इंडिया इस समय क्या कर रहा है, सस्टेनेबिलिटी पर बहुत फोकस कर रहा है। क्यों? क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी अब कोप 26 में पार्टिसिपेट लिया। कोप 26 कहाँ हुई? 2021 में हुई, स्कॉटलैंड की कैपिटल ग्लासगो में। ठीक है, स्कॉटलैंड के जो ग्लासगो शहर है उसमें जो है इसकी, अ, बैठक हुई। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने टारगेट दिया कि इंडिया जो है रिन्यूएबल एनर्जी 500 गीगावाट क्रिएट करेगा 2030 तक, और जो एनर्जी डिमांड है उसका 50% नॉन फॉसिल फ्यूल से लाएगा। ये कहा गया प्राइम मिनिस्टर मोदी जी कोप 26 में, ग्लासगो स्कॉटलैंड यानी यूके में इसका जो है कोप 26 हुआ है यूएनएफसीसी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जो फिनेंशियल सिनारियो है वो काफ़ी तेज़ी से बदल रहा है, इसके लिए एक इंटरनल फिनटेक डिपार्टमेंट किसने सेटअप किया है? तो इंटरनल फिनटेक डिपार्टमेंट सेटअप किया गया है आरबीआई द्वारा। देखिए लोग डिजिटल पेमेंट का बहुत बड़ी मात्रा में यूज़ कर रहे हैं, तो डायनेमिक चेंज आ रहा है इंडिया के फिनेंशियल सिनारियो में। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा भाई आरबीआई से कि कुछ करो, नहीं तो ये जो है पैसा कहीं भी चला जाएगा। तो आरबीआई ने कहा फिनटेक डिपार्टमेंट होगा एक, जो एक सेंटर पॉइंट होगा सभी फिनटेक रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। हालांकि आरबीआई ने जून 2018 में क्या किया, आरबीआई का डिपार्टमेंट ऑफ रेगुलेशन है, इसके तहत एक फिनटेक यूनिट की स्थापना पहले ही कर चुका है जो पहले से एक सेंटर पॉइंट है, लेकिन अब एक फिनटेक डिपार्टमेंट स्थापित किया गया है आरबीआई द्वारा ताकि फिनेंशियल सिनारियो को सही से ट्रैक पे लाया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मैरीलेम बर्गमैन, मैरीलेम बर्गमैन का हाल ही में निधन हो गया, कहाँ से बिलोंग करती थी? तो ये बिलोंग करती थी कहाँ से? आपकी यूएस लॉस एंजलिस से। तो नाम रखिएगा मैरीलेम बर्गमैन, हाल ही में इनका निधन हो गया। ये देख लीजिए, ये हैं आपकी मैरीलेम बर्गमैन, इनका निधन हो गया। म्यूजिक लिरिसिस्ट और कंपोजर, ऑस्कर अवार्ड विनर थी, याद रखिएगा मैरीलेम बर्गमैन, हाल ही में निधन हो गया। कल मैंने आपको बताया था कि इंडिया के pen king, India's pen king Virat Kothari का निधन हो गया था। विराट कोठारी कहाँ से थे? यूपी से, वो याद रखिएगा। तो ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, आपको PDF उसी फॉर्मेट में मिलेंगी जैसे डेली मिलती हैं। मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में।